हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT। और जैसे कि आप सबको पता है कि हमारी JEE Mains 2020 rank booster question series हमने स्टार्ट कर दी है। हमने एक जो सबसे फर्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर था कोऑर्डिनेट जियोमेट्री हमने खत्म कर दिया है, ठीक है। हमने ऑलरेडी उसमें 11 लेक्चर किए हैं, ठीक है। और हम ऑलमोस्ट 11 लेक्चर में मैंने 20 से ज्यादा क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं, ठीक है। अच्छे अच्छे क्वालिटी क्वेश्चन सॉल्व किए, I hope सबको सबको मजा आया होगा, ठीक है। अगर हमारे पास ज्यादा टाइम बचेगा, अगर बच्चों की रिक्वेस्ट आएंगी तो मैं और वीडियो इस पर बना सकता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अब हम स्टार्ट करने वाले हैं नेक्स्ट चैप्टर, जिसपे हमारे आई आई से ऑलमोस्ट 3 से 4 वीडियो रहेंगे Complex number पे, ठीक है। Complex number, ठीक है, Complex number पे हमारे नेक्स्ट वीडियोस रहने वाले, ठीक है। तो आज से हम Complex number ही स्टार्ट करेंगे। आगे बढ़ने से पहले again this is our email address roadtoiit12@gmail.com। अगर आपको कोई भी चैप्टर पहले शुरू करना हो तो आप मुझे बता सकते हैं, आप अपने क्वेश्चन भी यहाँ पे मुझे भेज सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज बढ़ते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। Okay, so this is our first question. देखिए ये भी प्रीवियस uh, कोई स्टेट लेवल एग्जाम में आया हुआ है, मैंने जो बुक है वहीं से लिया है ये क्वेश्चन। इजी क्वेश्चन है, लेकिन मेरा एक एम है आपको बताना, कॉन्सेप्ट क्लियर करवाना, और uh, एक चीज बताना चाहता था, इसलिए मैंने ये स्पेशल क्वेश्चन लिया। देखो, the smallest positive integer n, smallest integer n for which this is equal to 1, no problem. चलो अब आप मुझे बताओ यहाँ पे कि आ, ये फंक्शन अंदर जो दिया है 1 plus iota upon 1 minus iota, जब भी इस तरह का फंक्शन होता है तब हम इसका कॉन्जुगेट लेते हैं, सबको पता है। कॉन्जुगेट मतलब नीचे 1 माइनस आयोटा है तो मैं 1 प्लस आयोटा और से डिवाइड सब मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दूंगा, ठीक है। 1 प्लस आयोटा से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दिया तो इससे क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा 1 प्लस आयोटा का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे हो जाएगा 1 माइनस आयोटा का स्क्वायर, ठीक है, ओके। यहाँ पे हो जाएगा 1 plus 2 iota plus iota square, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा 1 minus iota square, iota square होता है माइनस वन, ये तो सबको पता ही होगा, ठीक है, बताने की कोई बात ही नहीं है। तो नीचे हो जाएगा 2, ठीक है। यहाँ पे भी देखो आयोटा स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक सेकंड लिख ही देता हूं मैं, 1 plus 2 iota, iota square हो जाएगा माइनस वन डिवाइडेड बाई नीचे आ जाएगा 2, ठीक है। अब देखो इन दोनों ने एक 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 को मार डाला, यहाँ पे दो ने दो को मार डाला, तो मेरा फाइनल आंसर जो बचा है वो आई बचा है, ठीक है, आई बचा है मेरा, ओके। एक पेज मैं ले लेता हूं, तो ये मेरे पास बच गया i raise to n is equal to 1, ठीक है, ये मेरे पास एक बचा है चीज, ओके। अब सबको पता है कि आई की वैल्यू क्या होती है, आप मुझे बताइए। आई की वैल्यू होती है square root of minus one, तो ये भी सबको पता है कि आई स्क्वायर होता है माइनस वन, और ये भी सबको पता है कि आई क्यूब, आई क्यूब होता है I square into I I square into I, that is यहाँ पे माइनस वन तो minus one into I that is minus I, और I raise to four, I raise to four होता है I square into I square, I square मतलब माइनस वन, ये भी माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस वन, ठीक है। तो ये एक कॉमन वैल्यूज है और जो हमें याद रखनी होती है, याद रखने की जरूरत नहीं है, ये सबको पता है, ठीक है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मैं फिर से बता रहा हूँ, क्वेश्चन ईजी है, लेकिन आ, मैं समझाना चाहता था इसलिए मैंने यहाँ पे लिया। अब देखो आई की वैल्यू में अगर यहाँ पे एन की वैल्यू मैं जीरो लूंगा, ठीक है, तो जीरो तो यहाँ पे होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली बोला गया है पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है, जीरो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों नहीं है। पॉजिटिव में start, I will start with one, one अगर लूंगा तो माइनस रूट आयोटा आएगा, टू लूंगा तो माइनस वन आएगा, थ्री लूंगा तो माइनस आयोटा आएगा, और अगर फोर लूंगा, यहाँ पे फोर है, फोर लूंगा तो प्लस वन आएगा, ठीक है। तो minimum value, minimum value of n is equals to four, ठीक है, minimum value of n is equal to four, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। कई बार बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं none of this answer mark करने पे, उन्हें लगता है कि नहीं मैं कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ, लेकिन हाँ अगर ऐसा लग रहा हो तो एक बार स्लाइटली क्रॉस चेक कर लो और टिक कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो इजी था ये, लेकिन देखो ओके सो अब ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। ये वाला क्वेश्चन मैंने इसीलिए लिया था, मैं जो चीज़ आपको बताना चाहता था कि देखो ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन, लोग कहते हैं कि JEE में भैया क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, देखो रिपीट हुआ है यार, ये AIEEE 2003 का क्वेश्चन है, ये उससे भी पुराना आई टी JEE का क्वेश्चन है, सिर्फ थोड़ा सा वैल्यू चेंज किया है, यहाँ पे फिक्स्ड वैल्यू दी है एन की, जबकि यहाँ पे कॉमन फॉर्म में दिया है, ठीक है, वहां पे एन लिखा था, यहाँ पे एक्स लिखा है, ठीक है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे देखो ये हो जाएगा आई रेस टू एक्स, जैसे मैंने आपको आगे बता दिया, इज इक्वल टू वन दिया है। अब यहाँ पे आप बताओ कि यहाँ पे वन चाहिए तो कौन सी वैल्यू हमें एक्स की पुट करनी पड़ेगी, ठीक है। हर जगह बोला है n is any positive integer, positive integer मतलब एन बिलोंग्स टू आप कह सकते हो एन, कैपिटल एन, ठीक है, that means कि आप ले सकते हो one two three up to up to something, ठीक है। अब देखो ये हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे मैं अगर वन रखूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, और फिर आ जाएगा टू रखने के पे आ जाएगा सेवन, ठीक है। तो आप मुझे बताओ आई क्यूब, आई सेवन, इस सब की वैल्यू क्या होती है, I square into I that is minus I value होती है इन सब की, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर मैं वन रखता हूँ तो वन रखने पे आएगा फोर, फिर आएगा एट। अब आप मुझे बताओ आई रेस टू फोर क्या होता है, आई रेस टू एट क्या होता है, I raise to four, I raise to eight होता है वन, हमने अभी अभी देखा है, ठीक है। This is general form, nothing but this is nothing but a general form, ठीक है। यहाँ पे तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर एन, ठीक है। फिर भी हम आगे देख लेते हैं, अगर टू एन वन रखो तो टू आएगा, फिर टू रखो तो फोर आएगा, ठीक है। तो ये तो किसी भी जनरल फॉर्म नहीं हुआ, ये तो टू फोर मतलब फोर और दोनों का जनरल फॉर्म हो गया, ठीक है। तो इसमें तो हमारा आंसर माइनस वन भी आ सकता है और प्लस वन भी आ सकता है, ठीक है। और लास्ट है फोर एन प्लस वन, तो आप वन रखोगे तो आएगा आपका फाइव, फिर आएगा नाइन, ठीक है, फाइव नाइन, इन सब के लिए हमारा आंसर आता है I raise to four into I, ठीक है। आई रेस टू फोर मतलब वन इंटू आयोटा, तो ये आ जाएगा माइनस आई, ठीक है। इन सब के लिए आंसर आएगा माइनस आई। आप हमेशा ऐसे डिवाइड करके आप हमेशा आपका आंसर ला सकते हो, ठीक है। हमें सिर्फ पता होनी चाहिए ये चार वैल्यूज, ये i is equal to square root of minus iota है, i square is equal to minus one है, और i cube is equal to, I cube is equal to minus i है, और i raise to four is equal to plus one है, ठीक है। ये अगर तीन चार वैल्यूज हमें पता है तो हम हमेशा uh, कोई भी क्वेश्चंस के आंसर लिख पाएंगे, ठीक है। I hope सबको ये चीज समझ में आ रही होगी। क्वेश्चन रिपीट भी होता है, लेकिन हाँ फंडामेंटल्स जानना जरूरी है, ठीक है। This is nothing but a fundamental thing. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इजी क्वेश्चन दिया है मैंने आज, आज के जो लेक्चर में दोनों क्वेश्चन है दोनों इजी है, धीरे धीरे हम टफनेस बढ़ाएंगे, ठीक है। ओके, तो चलिए अब ये वाला न्यूमेरिकल देखते हैं। क्या बोला गया है यहाँ पे, omega is equal to minus one by two plus iota root three by two, then value of determinant of this हमें फाइंड करना है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे देखिए कई बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे ओमेगा देखा तो फटाफट इसको सिंप्लीफाई करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे और लंबा चौड़ा प्रोसीजर करके आंसर लाने का ट्राई करेंगे। लेकिन वो यहाँ पे ये नहीं देखेंगे, यहाँ पे माइनस वन बाई टू है, रूट थ्री बाई टू है, तो ये तो भैया है one by four plus three by four that is one, unity है, ठीक है। That this is nothing but a cube root of unity, ठीक है। This is nothing but minus one by two है और रूट थ्री बाई टू माइनस भी है, that means cube root of unity है। सबको पता होना चाहिए, this much fundamental everyone has to know. तो ये मुझे पता चल गया this is cube root of unity. Cube root of unity मतलब w cube is equal to one है, फिर one plus w plus w square is equal to है जीरो, फिर ओमेगा रेस टू फोर क्या होगा, ओमेगा रेस टू फोर होगा omega cube into omega is equal to, ये वन है तो ये हो जाएगा ओमेगा, ठीक है। This are some properties, ये एवरीवन शुड नो दिस। एक और चीज यहाँ पे देखो, ये जो है सारा का सारा ओमेगा के टर्म में है और हमें जो आंसर दिया है गाइस वो भी ओमेगा के टर्म में ही है। तो मैं क्या करूंगा, पहले इसको सिंप्लीफाई करूंगा और फिर मेरा आंसर लाने का ट्राई करूंगा, ठीक है। चलिए मैं पहले लिख लेता हूं इसको, ये है one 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 minus one minus omega square omega square, ठीक है। ये हो जाएगा one omega square omega raise to four, कोई दिक्कत नहीं, जरा सी भी दिक्कत नहीं। लेट्स डू वन ऑपरेशन, सबको ऐड कर देते हैं ऊपर, रो ऑपरेशन कर रहा हूं, R one is equal to R one plus R two plus R three, ठीक है। तीनों को ऐड कर दो तो ये हो जाएगा थ्री, यहाँ पे हो जाएगा वन वन मारा डालेगा ओमेगा तो ये जीरो, यहाँ पे हो जाएगा one plus omega square plus omega raise to four, यहाँ पे तो सेम का सेम, तो ये सेम चीज रहेगी, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, जरा सी भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओके, अब देखो नेक्स्ट पेज मैंने लिया और ये लिखता हूं मैं थ्री जीरो। अब आप मुझे बताइए one plus omega square omega raise to four, omega raise to four को मैं लिख सकता हूं, यहाँ पे मैंने आपको दिखाया omega raise to four is equal to omega cube into omega, omega cube one है तो ये हो जाएगा ओमेगा, तो ये हो जाएगा मेरा one plus omega square plus omega, one plus omega square plus omega है, one plus omega square plus omega है जीरो, तो ये भी हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे है one, okay, minus one minus omega square, ओह minus one minus omega square, minus one minus omega square, तो उसको मैं क्या लिख सकता हूँ आप मुझे बताइए, माइनस वन ये उस साइड चला जाएगा दोनों के दोनों, तो minus one minus omega square is equal to omega, तो यहाँ पे हो जाएगा ओमेगा, और ये है ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे है वन और omega square omega raise to four, ठीक है। एकदम इससे ज्यादा सिंप्लीफाई मैं नहीं कर सकता था, जितना हो सका मैंने सिंप्लीफाई कर दिया। अब ये दोनों तो जीरो है, यहां से कर दूंगा ओपन, तो ये हो जाएगा थ्री, यहां पे हो जाएगा omega into omega raise to four minus omega raise to four, ठीक है, ओके। अब देखो थ्री है, ओमेगा रेस टू फोर मैंने बाहर ले लिया, अंदर बचा omega minus one, omega raise to four को अगेन मैं लिखूंगा three into omega omega minus one, ठीक है। तो ये मेरा आ गया फाइनल आंसर, आई होप ये ऑप्शन में होगा, three into omega into omega minus one, option number B is my correct answer. I hope सबको समझ में आया होगा। हमने क्या जाना यहाँ पे, आप मुझे बताइए। हमने जाना कि आ, अगर क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है तो ये प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है। आई होप सबको ये पता होगा, नहीं पता है तो मुझे Comment करिए, मैं इस पे रूट ऑफ यूनिटी पे, रूट्स पे, आयोटा के रूट्स पे मैं स्पेशल एक लेक्चर बना देता हूँ, ठीक है। और नहीं पता है तो आई होप सबको पता होगा। उसकी प्रॉपर्टीज का यूज करके, बार बार प्रॉपर्टीज इस्तेमाल कर करके सिंप्लीफाई करके हमने ये आंसर ला दिया है, ठीक है। दोनों के दोनों क्वेश्चन इजी लिए थे, लेकिन हाँ फंडामेंटल बताने थे इसीलिए लिए थे, क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं इसलिए प्रीवियस ईयर्स जानना जरूरी है, इसलिए हम प्रीवियस ईयर्स भी सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो आई होप सबको मजा आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्वेश्चंस का जो लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ा देंगे, ठीक है। तो thank you for watching this video guys, like कर दीजिए, Share कर दीजिए और Comment करना ना भूले। आज के लेक्चर में क्वेश्चन ईजी थे, नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से Complex number पढ़ के आइए और फिर से हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू.